जब पहली बार बोट डालने वाला हमारा युवा बूथ में जाएगा तो वो ईवी एम पर कमल के निशान पर उंगली दबाने से पहले विकास की इस तस्वीर को ले करके जाने वाला है साथियों आपके चौकिदार की सरकार ने जो हाशिल किया है वो तब और साब हो जाएगा जब 2014 से पहले के भारत यानि आपके इस चौकिदार के आने से पहले की सिती से जब आप तुलना करेंगे जरा एक बार उन पुराने दिनों को जरा याद करिये और मुझे बताईए इन महा मिलावटी लोगों की सरकार जब दिल्ली में थी तब देश में आए दिन बम धमाके होते थे कि नहीं होते थे मैं दुबारा पुछो जब ये महा मिलावटी लोग बैठे थे दिल्ली सरकार में तब आए दिन देश में अलग अलग कौने में बम धमाके होते थे कि नहीं होते थे ये महा मलावटी आतंकियों को सवरक्षा देते थे कि नहीं देते थे ये आतंकियों की भी जात और उनकी पहचान देखते थे कि नहीं देखते थे उसके आधार पहे ताय करते थे कि आतंकियों को बचाना है या सजाद देनी है बताईए भाईयो ऐसा होता था कि नहीं होता था मुझे बताया गया है कि हां मेरत में जो विरोधी दोलों के उमीदवार है उन्होंने आत्वाजियों के लिए करोड़ों रुप्य के इनाम तक का एलान कर दिया था याद है ना आतंगवाजियों को करोड़ों का इनाम सोचिये महा मिलावट के लिए लोग किस हद तक जा सकते हैं ये महा मिलावटी लोग ब्रस्टाचारियों के साथ है कि नहीं है भाई ये लोग ब्रस्टाचारियों के साथ है कि नहीं है महा मिलावटियों के राज में बेटियों को इंसाम मिलता था क्या मेरट वाले तो बराबर जानते हैं क्या बेटियों को इंसाम मिलता था क्या इनकी सरकार में गुंडे और बदमात बे लगाम थे के नहीं थे क्या ऐसी महा मिलावट के हाथ में देश सुरक्षित रहेगा साथ यो मेरा ट्वार पस्टी में यूपी तो इनके कारनामों को भुगच चुका है जबसे योगी जी की सरकार आई है कि तबसे गुंडों और बदमासों में डर है भाए है बेटियों के साथ अच्छा चार करने वाले आज सो बार सोते हैं को नहीं सोते हैं क्योंकि आपके इस चौकेदार ने ऐसे लोगों को फांसी तक का प्रावधान कर लिया है ये बाते मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हम सभी मिलकर बीते पांच वर्षों में भारत को जिस सीती से निकाल कर लाए है इसको और मजबूत करना है देश को और मजबूत करना है कि नहीं करना है देश मजबुत होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए मजबुत देश के लिए मजबुत सरकार चाहिए कि नहीं चाहिए अगर इन महा मिलावटी लोगों को ये जराब बराबर उत्तर प्रदेश के लोग समझ लें अगर इन महा मिलावटी लोगों को जराबी मोका मिल गया तो ये देश उस पुरानी स्थिती में जाने में जराबी देर नहीं लगने वाली ये कितने बेचेन है कितने बुखलाए है ये दो मेहने से देश बहुत साप साप देख रहा है बाई और बैनो आज सिती है कि कुछ दिन पहले तक जो लोग इस चौकिदार को चुनोती देते फिरते थे अब रोते फिर रहे है मोदी ने ये क्यों किया मोदी ने भो क्यों किया ये मोदी ने पाकिस्तान में आतंकियों को घर में गुजकर क्यों मारा ये मोदी ने आतंकियों के अड़े को नस्थ क्यों किया जो रहे हैं साथियों एक गंबीर बात कियों आपको ध्यान दिलाना चाहता हूं ये सारे महा मिलावटी लोग आज कौन पाकिस्तान में ज़्यादा पॉपिलर होगा कौन पाकिस्तान में हिरो बनेगा इसकी स्परधा में लग गए हैं कि वहां कि मिडिया में च्छाये हुए हैं उनके नाम की पाकिस्तान में तालिया बज रही है भाईयों बैनों आप ही बताईए देश को हिंदुस्तान के हीरो चाहिए या पाकिस्तान के में प्यारे देश वाचियों मैं 130 करोर देश वाचियों से पूछना चाहता हूँ क्या हमें सबूत चाहिए कि हमें सबूत चाहिए मेरे देश के सबूत यही मेरे देश का सबसे बड़ा सबूत है जो सबूत माइटे हैं वो सबूत को ललकारते हैं साथियों 26 फरवरी की वो तारीक जिसके बारे मैं सोचकर भी आतंके सरपरस्तों की रूख कांप रही है लेकिन पल भर के लिए सोचिये मेरे मेरे देश बासी जड़ा सोचिये कि 26 फरवरी को हमारे देश के वीर साइनिकों ने पराकरम किया अगर उसमें थोड़ी सी भी गड़बर हो जाती तो क्या होता थोड़ा सा उपर नीचे हो जाता ते लोग मेरे साथ क्या करते पूतले जलाते के नहीं जलाते मुझे नौच जालते के नहीं जालते मेरा इस्थिवा मांगते के नहीं मांगते काले जंडे निकालते के नहीं निकालते दुनिया भर की गालिया देते के नहीं देते भाई यो भाणो आप बताएए यह कोई चूप नहीं बैठते और अगर ऐसा होता तो सारा दोस किसको देते किसको देते मोजी कोई देते ना देते के नहीं देते बाई और भेनो आप आस्वस्त रहिए मैं देश के लिए अपना सब कुछ दाओं पर लगाने के लिए सैयार रहने वाला अब्यक्ति हूँ अब्यक्ति हूँ